सोलन के जोली शोरूम में चोरों ने सेंट तो लगा दी लेकिन चोरी नहीं कर सके इस बात का खुला सा तब हुआ जब शोरूम के करमचारी सुबा शोरूम को खोलने के लिए पहुँचे उन्होंने जब शोरूम को खोला तो पाया की अंदर सामान अस्त ब्यस्त पढ़ा है कर उकता श्रक्षा के इंतजाम होने के चलते बे अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सके और खाली हाथ ही उन्हें लोटना पड़ा फिलहाल पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और CCTV फोटेस को खंगाला जा रहा है अगर चोर अपने इरादे में कामयाब हो जाते तो ये एक बड़ी घड़ना हो सकती थी शोरूम के करमचारी ने बताया कि जब उनके द्वारा शोरूम खोला गया तो अंदर सामान बिक्रा पड़ा था जिसकी सुचना उन्होंने तुरंद अपने स्टाप को दी पुलिस को भी सुचित किया गया पुलिस अबिसकिटना की चान बीन क जैसे ही मैंने लॉक ऑपन किया तो हमने देखा कि अंदर दर्बाजे के सीसे तूटे हुए और जैसे हमने देखा तो मैंने सर को बढ़ाया कि सर मने सीशे तूटे हुए चेक कर लो, न्य हो सर अंदर गे और उन्होंने देखा कि अंदर हमारे जो दर्वाजे बगेर हैं सारे सारे दर्वाजों के सीशे तूटे हुए थे तो सर ने चेक किया अंदर देखा कि सारे सीशे तूटे हुए है और अंदर आमने लॉक ओपन किया जो हमारा पासिंगेरिये का जो लॉक है ओपन किया तो देखा अदिक चांकरी देते हुए थाना परवारी धरम सीम नेगी ने बताया कि उन्हें जैसे ही करना की जानकरी मिली बें मौके पर पहुंचे तो पाया की शोरूम में चोरी करने का प्रयास किया गया था लेकिन चोर यहां के सुरक्षा वेवस्ता को भीद नहीं पाए उन्होंने बताया कि चोरों ने CCTV फोटेज से भी छेड़ छाड़ करने की कोशिश की है ताकि पुलिस उन तक ना पहुंच सके फिलहाल CCTV फोटेज को खंगालने का प्रयास किया जा रहा है इसके अंदर करी 12-13 प्रोटी जो औरमेट्स थे सारव औरमेट्स जो भी है सुरक्षित है वो नहीं ले जा पाए है है आई ता जूर रेकिनों पीछे से अपना शेटर तोरकर अंदर एंटर करके तोर फोर्ट जूर करकी है बग्या भी ठाच जारी है सब्सक्राइब को खंगालते हुए क्या आपको इसमें जानते हैं सिस्टी भी खंगाला जा रहा आप उन्हों को सब्सक्राइब कर रखी है उसको खंगालते हैं